Subscribe कीजिए मेरे youtube channel को और साइड में जो बेल आइकन है इसको भी प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि इस चैनल के लेटेस्ट अपडेट video आपको हमेशा मिलता रहे। Welcome back दोस्तों, मैं हूं अमोल और आप लोगों के लिए फिर से लेकर आ गया हूं आज एक ब्रांड न्यू video. तो दोस्तों आज का जो video है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज की video में आप लोगों को दिखाऊंगा कि अगर आप लोगों का फ़ोन बहुत ज़्यादा स्लो चलता है, बहुत ज़्यादा लैग करता है, hanging problem है, तो आप लोग ये सारे प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और इसके लिए आप लोगों को कोई भी क्लीनर डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। लेकिन पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि ये सारा जो प्रॉब्लम है ये सब ज़्यादातर होता है फ़ोन में रैम और रोम फुल हो जाने से। तो आप लोगों को थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा कि आप लोगों के फ़ोन के जो रैम और रोम है उसको थोड़ा क्लीन रखिए, मिनिमम ट्वेंटी परसेंट तक खाली रखिएगा तो ये सारा प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन आप लोगों के फ़ोन में अगर रैम और रोम खाली है फिर भी ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है तो video आप ही के लिए है, क्योंकि इस video में मैं आप लोगों को कुछ ऐसा setting के बारे में आप लोगों को दिखाऊंगा जो सारे सेटिंग्स अगर आप लोग अपने फोन में अप्लाई करेंगे तो आप लोगों का फोन का जो slowness प्रॉब्लम है, जो लैगिंग प्रॉब्लम है, वो सारे सॉल्व हो जाएगा। तो video को कभी भी स्किप मत कीजिए, बिना स्किप के video को देखते रहिए। तो बिना देर के चलिए शुरू करते हैं आज की video. तो दोस्तों अगर आप लोगों के एंड्रॉइड फ़ोन की मेमोरी बहुत ज़्यादा खाली रहने के बावजूद भी आप लोगों का फ़ोन लैग होता है, स्लो चलता है और hang होता है, तो ये सारा जो प्रॉब्लम है इसको आप अपने एंड्रॉइड फ़ोन की कुछ सेटिंग्स को configure करके ही ठीक कर सकते हैं। कोई भी क्लीनर डाउनलोड करने का आपको जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए मैं आप लोग को दिखा देता हूँ ये सारा जो setting है आप लोग को कहाँ मिलेगा और इसको configure कैसे करना है। तो पहले आपको चले जाना है आपके फ़ोन के setting पे। तो setting पे जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे आके डेवलपर ऑप्शन पर जाना है। अगर आप लोगों के फोन में डेवलपर ऑप्शन नहीं है तो इसको आपको एक्टिवेट करना है। तो इसको एक्टिवेट करने के लिए आप लोगों को यहाँ पे अबाउट फोन पे चले जाना है। अबाउट फोन पे चले जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, इस पे जाना है। यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को यहाँ पे बिल्ड नंबर बोल के एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसको आपको सात आठ बार प्रेस करना है तो आप लोगों का जो डेवलपर ऑप्शन है वो यहाँ पे एनेबल हो जाएगा। तो आप लोग को यहाँ पे बैक आ जाना है, फिर यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन पर जाना है। तो डेवलपर ऑप्शन पर जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे कुछ सेटिंग्स है जिसको आप लोग को configure करना है। तो यहाँ पे थोड़ा नीचे आ जाना है आप लोगों को। तो नीचे आ जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, window animation scale, transition animation scale और एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल। तो ये वाला जो सेटिंग्स है ये आप लोगों को वन एक्स में देखने को मिलेगा। तो ये आप जितना घटा देंगे आपका एनिमेशन स्केल उतना कम हो जाएगा, तो आप लोगों का जो फोन का slowness है वो रिड्यूस हो जाएगा। तो लाइव मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये जो एनिमेशन स्केल है इसको आप अगर बढ़ा देंगे, मान लीजिए आप अगर इसको टू एक्स कर देंगे तो आपके फोन का जो एनिमेशन है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, अगर मैं इसके अंदर जाता हूँ तो ये कितना स्लो तरीके से ऊपर आ रहा है। अगर अब मैं इसको और भी थोड़ा बढ़ा दूंगा तो ये और भी स्लो हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप पॉइंट फाइव एक्स पे करेंगे तो ये वाला जो एनिमेशन स्केल है वो थोड़ा कम हो जाएगा और आपके फोन थोड़ा फास्ट चलेगा। तो यहाँ पे आप ऑफ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप इसको पॉइंट फाइव में ही रखिए, तो ये अच्छा परफॉर्म करेगा। तो आप ये जो तीन ऑप्शन है तीन को ही आप पॉइंट फाइव में कर दीजिए। तो ये setting कर देने के बाद आप अपने एंड्रॉइड फोन को यूज कीजिए, आपके फोन में जो इंप्रूवमेंट है वो आपको दिखेगा और आपके फोन का जो slowness है वो दूर हो जाएगा। तो दोस्तों video अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा और जो video है ये अपने सारे दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन लोगों को भी ये setting के बारे में पता चले और अपने फोन की slowness को दूर कर पाए। तो आज के लिए बस इतना ही, thanks for watching, मिलते हैं आप लोग से अगले video में, तब तक के लिए good bye and take care.